Hello everyone, cooking food with Smita में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही यूनिक नाश्ते की recipe लेकर आई हूँ, जो बच्चे हों या बड़े, सभी लोगों को बहुत पसंद आएगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसको बनाने के लिए हमने एक कटोरी मैदा ले ली है। अब हम इसमें आधा कटोरी गेहूँ का आटा डालेंगे। आप इस नाश्ते को केवल मैदा से भी बना सकते हैं या केवल गेहूँ के आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें एक चम्मच अजवाइन को हाथों से अच्छे से क्रश करके डालेंगे, जिससे इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। और अब हम इसमें डाल देंगे स्वादानुसार नमक। इन सारी चीज़ों को अब हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब हम इसमें डालेंगे तीन से चार चम्मच रिफाइंड ऑयल। आप किसी भी तरह का ऑयल ले सकते हैं। अगर आप इसमें घी का मोयन लगाना चाहते हैं तो इससे ये नाश्ता और भी क्रिस्पी बनकर तैयार होगा। अब हमें मोयन को आटे में अच्छे से मिक्स कर लेना है, जिससे ये सभी जगह अच्छे से मिल जाए। अब हम आटे की मुट्ठी बनाकर देखते हैं। देखिए कितने अच्छे से लड्डू बनकर तैयार हो रहा है। इसका मतलब मोयन बहुत ही अच्छे से लग चुका है। तो अब हम इसका एक आटा लगाकर तैयार करेंगे। हम ठंडे पानी से ही आटा लगाएंगे और थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक आटा लगा लेंगे। हमें इसका बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और मीडियम आटा नहीं लगाना है। हम एक सख्त सा आटा लगाकर तैयार करेंगे, जिस तरह से हम समोसे का आटा लगाते हैं बिल्कुल उसी तरह से। और बिल्कुल इस तरह से हमें इसका आटा लगाकर तैयार कर लेना है। अब देखिए आटा लगकर तैयार हो चुका है। अब हम इसको 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देते हैं। तब तक हम फिलिंग बनाकर तैयार कर लेते हैं, जिसके लिए हम कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालेंगे। जब तेल गर्म हो जाए तो उसमें हम आधा चम्मच जीरा डाल देंगे। अब जीरा अच्छे से चटकने लगा है तो अब हम उसमें डाल देंगे थोड़ी सी हींग, एक चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट और इसको थोड़ा सा भून लेते हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च और अब हम इसमें डाल देते हैं बारीक कटा हुआ प्याज। ये मैंने एक प्याज लिया है, इसको भी थोड़ी देर के लिए भून लेते हैं। प्याज थोड़ा सा भुन चुका है और इसका कलर चेंज हो चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे कुछ मसाले। तो ये मैंने डाली है थोड़ी सी हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर और इसको थोड़ा सा भूनना है जब तक इसमें से कच्चापन ना चला जाए।
अब हम इसमें डाल देंगे उबले और मैश किए हुए आलू। तो ये मैंने चार आलू लिए हैं जिनको उबाल कर मैश कर लिया था। हमें इसके बहुत बड़े बड़े टुकड़े नहीं लेने हैं। अब हम इसको लगभग चार से पाँच मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। चार से पाँच मिनट तक मैंने आलूओं को बहुत ही अच्छे से भून लिया है और देखिए इसमें कितना अच्छा कलर आ चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच आमचूर पाउडर। आप चाहें तो आमचूर पाउडर की जगह चाट मसाला का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक चौथाई चम्मच गरम मसाला डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे स्वादानुसार नमक। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी धनिया पत्ती और गैस की फ्लेम को अब हम ऑफ़ कर देते हैं और ठंडा हो जाने के बाद हम इसका इस्तेमाल करेंगे। अब हम एक घोल बनाकर तैयार करेंगे, जिसके लिए एक चम्मच मैदा ले लेंगे और अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका थोड़ा पतला सा घोल बनाकर तैयार कर लेंगे। देखिए बिल्कुल इस तरह से हमें घोल बना लेना है। तब तक हमारा आटा भी अच्छे से सेट हो चुका है। अब हमें इसको थोड़ा सा मसल लेना है जिससे ये और भी अच्छे से चिकना हो जाए। है तो अब हम इसमें से एक लोई ले लेते हैं और इसकी एक पूड़ी बनाकर तैयार करेंगे। जैसी हम नॉर्मल घरों में रोटी या पूड़ी बनाते हैं, बिल्कुल उसी तरह से हमें इसको बेल कर तैयार कर लेना है। ये बहुत ज़्यादा पतली या बहुत ज़्यादा मोटी नहीं होनी चाहिए। देखिए मैंने पूड़ी को अच्छे से बेल कर तैयार कर लिया है। बिल्कुल इस तरह से हमें इसको पतली रखना है। अब हम इसके चारों किनारों को काट लेंगे और इसको एक स्क्वायर शेप दे देंगे। अगर आपको ये थोड़ा सा मोटा लग रहा हो तो आप इसको थोड़ा सा पतला कर सकते हैं। हमने भी बेल कर इसको थोड़ा सा पतला कर लिया है। अब हम इसके बीचों बीच से इसको काट देते हैं और एक पट्टी को हटा देते हैं। जो हमने घोल बनाकर तैयार किया था इसके बिल्कुल बीचों बीच हम लगा देते हैं। अब जो दूसरी पट्टी है बिल्कुल इस तरह से हम इसको रखेंगे, प्लस का बिल्कुल सिंबल बना देंगे। अब हम एक पट्टी से इसकी पतली पतली पट्टियाँ काटेंगे। मैंने इसकी छह पट्टियाँ काट कर तैयार कर ली हैं और उसी के साइड वाली पट्टी से भी हम इसी तरह से पतली पतली बिल्कुल पट्टियाँ काट कर तैयार करेंगे। अब जो हमने घोल बनाकर तैयार किया था इसके चारों किनारों पर हमें अच्छे से अप्लाई कर देना है।
और जो हमने फिलिंग बनाकर रखी थी इसके बिल्कुल बीचों बीच रख देते हैं। एक किनारे को उठाते हुए हम इसको अच्छे से दबा देंगे, जिससे जब हम इसको फ्राई करें तो फिलिंग बाहर ना आए। और दूसरे किनारे को भी उठाकर हमें इस तरह से अच्छे से इसको सेट कर देना है और अच्छे से इसको दबा देंगे। अब हम एक किनारे से इसकी इस तरह से पट्टी उठाएंगे और दूसरे किनारे तक ले जाते हुए चिपका देंगे। दूसरे साइड की पट्टी को भी हम इस तरह से उठाएंगे और दूसरी तरफ अच्छे से चिपका देंगे। इसीलिए मैंने इस पर मैदे का घोल अच्छे से अप्लाई किया है, जिससे ये अच्छे से चिपक जाएं और फ्राई करते हुए ये निकले ना। अब दूसरी तरफ से भी हम इसकी एक पट्टी उठाएंगे और दूसरी तरफ से भी इसी तरह से हमें एक एक करके एक साइड से फिर दूसरी साइड से एक एक करके पट्टियां उठाते हुए इसको अच्छे से चिपकाते जाना है। इसी तरह से हमने सारी पट्टियों को अच्छे से चिपका देना है। आप देख रहे होंगे कितनी सुंदर design बनकर तैयार हो रही है, जो सभी लोगों को बहुत पसंद आएगी। देखिए कितनी बढ़िया और सुंदर सी design बनकर तैयार है। तो चलिए इसी तरह से मैंने ये पांच design बनाकर तैयार कर ली हैं। तो एक तरफ मैंने कढ़ाई में तेल गर्म करने के लिए रख दिया था। गैस की फ्लेम को हमें लो कर देना है, क्योंकि हम इस नाश्ते को लो फ्लेम पे ही पकाएंगे। और इसी तरह से हम नाश्ते को थोड़ी देर इसमें पड़े रहने देंगे और थोड़ी देर बाद ही टच करेंगे। लगभग एक मिनट बाद जब ये एक तरफ से थोड़ा सा सिक जाएंगी तब हम इनको पलटेंगे। अब ये थोड़ा सा एक तरफ से सिक चुकी हैं, तो अब हमें धीरे-धीरे इनको पलट देना है, जिससे इनकी जो स्ट्रिप हैं हमारे जल्दबाजी में पलटने से टूटे ना। इसी तरह से आहिस्ता आहिस्ता से हमें सारे नाश्ते को पलटते जाना है।
और अब सारे designer samosa बनकर तैयार हैं। अगर आपको इनकी recipe पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।
हेलो दोस्तों, Cooking Food with Smita में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम आप लोगों के लिए ring shakkar पारों की recipe लेकर आए हैं, जो बहुत ही टेस्टी लगते हैं और इनकी यूनिक design भी बहुत ही अच्छी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
इसके लिए ये मैंने एक कटोरी गेहूँ का आटा ले लिया है और अब हम इसमें एक कटोरी ही मैदा डालेंगे। अगर आप चाहें तो केवल गेहूँ के आटे से भी इनको बना सकते हैं। और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक, जिससे जो शाही शक्कर पारों का फ्लेवर है ना, वो बैलेंस रहेगा और वो बहुत ही मीठे मीठे नहीं लगेंगे। अब हम इसमें ऑयल डाल देते हैं। अगर आप चाहें तो मोयन के लिए घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें मैंने 100 ग्राम ऑयल डाला है और अब हम इसको हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। जितने अच्छे से आप मोयन लगाएंगे शक्करपारे उतने ही अच्छे और क्रिस्पी बनकर तैयार होंगे। मोयन मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब आप इस तरह से मुट्ठी बनाकर देखिए, ये कितने अच्छे से मुट्ठी बन रही है। तो इसका मतलब मोयन अच्छे से लग चुका है। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक आटा लगाकर तैयार करेंगे। आटा हम ठंडे पानी से ही लगाएंगे और एक मीडियम सा आटा लगाएंगे, जो बहुत ज़्यादा टाइट और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होना चाहिए। और ये देखिए, मैंने एक मीडियम सा आटा लगाकर तैयार कर लिया है। बिल्कुल इसी तरह से हमें इसका आटा लगाना है और लगभग 10 मिनट तक अब हम इसको ढककर रेस्ट करने के लिए रख देते हैं। अब हम चाशनी बनाएंगे।
शक्कर पारों के लिए हमें एक तार की चाशनी बनाकर तैयार करनी है, जिसके लिए हमें दो कटोरी शक्कर ले लेनी है और उसमें उसी कटोरी से नापकर एक कटोरी पानी डाल देना है। गैस की फ्लेम को हम मीडियम कर देंगे। ये मैंने लगभग 400 ग्राम शक्कर ली थी और उसमें 200 ग्राम पानी डाल देंगे, जिससे चाशनी शक्कर पारों के लिए एकदम से परफेक्ट बनकर तैयार हो जाएगी। जब वो मेल्ट हो जाए तो अब हम इसमें डाल देंगे केसर के कुछ धागे, जिससे चाशनी में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। और इसको इस तरह से मिक्स कर देते हैं। चाशनी में जब उबाल आ जाए तो आधा चम्मच इलायची का पाउडर डाल देंगे, जिससे चाशनी में बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। ये चाशनी लगभग 8 से 10 मिनट में मीडियम फ्लेम पर बहुत ही अच्छे से पककर तैयार हो जाएगी। तो इस तरह से हम थोड़ी-थोड़ी देर बाद इसको चलाते रहेंगे और थोड़ी देर बाद हम इसको उठाकर देखेंगे। देखिए, एक तार की चाशनी बन रही है। अगर आपको इस तरह से समझ में ना आए तो उंगलियों से आप इस तरह से चिपका कर देख लीजिए। एक तार इसमें बन रहा है तो इसका मतलब चाशनी एकदम से परफेक्ट बनकर तैयार हो चुकी है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देते हैं। इतने में हमारा आटा भी अच्छे से सेट हो चुका है। तो अब हम इसको कुछ सेकेंड के लिए मसलते हुए थोड़ा सा चिकना कर लेंगे, जिससे शक्करपारे और भी अच्छे बनकर तैयार होंगे।
अब हम इसमें से एक बड़ी सी लोई ले लेते हैं। ये लगभग मैंने दो रोटियों के बराबर एक लोई ले ली है। अब हम इसमें बिना बर्तन के ही इसको ऐसे ही बेल लेंगे, क्योंकि इसमें हमने बहुत ही अच्छे से मोयन लगाया था ना, इसलिए इसमें बर्तन लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और जैसे नॉर्मल हम घरों में रोटियां बनाते हैं ना, उसी तरह से बिल्कुल हमें इसको बेल कर तैयार कर लेना है, जो बहुत ज़्यादा मोटी या बहुत ज़्यादा पतली नहीं होनी चाहिए। देखिए इसकी मोटाई हमें इतनी रखनी है और ये एकदम से परफेक्ट बनकर तैयार हुई है। अब हम इसके चारों किनारों को काट लेंगे, जिससे हमें एक चौकोर सी शेप मिल जाएगी और जो इसके एक्स्ट्रा पार्ट हैं उसको हमें हटा देना है। अब इसकी भी हम एक पतली पतली पट्टियां काट कर तैयार करेंगे। पट्टियां बिल्कुल हम इक्वल काटेंगे, जिससे जो हम design बनाएंगे वो बहुत ही अच्छी बनकर तैयार होगी। और ये देखिए इसी तरह से मैंने पतली पतली पट्टियां काट कर तैयार कर ली हैं और इनको मैंने बिल्कुल इक्वली काटा है। अब इसमें से मैं पांच स्ट्रिप को उठा लेती हूँ और उसको एक तरफ से इस तरह से दबाते हुए हमें अच्छे से पकड़ लेना है और इसको इस तरह से अब हम अमेटते जाएंगे। बहुत ही सिंपल सी design है, बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। अब इसके दोनों किनारों पर हम अच्छे से पानी लगा देंगे और इस तरह से इसको अच्छे से चिपका देंगे, जिससे जब हम इनको फ्राई करें तो ये खुले ना, इसीलिए हमें इनको बहुत ही अच्छे से चिपकाना है। और ये design बनकर तैयार हो गई है। तो चलिए मैं आपको एक और design बनाकर दिखा देती हूँ। बस सिंपली हमें एक किनारे से इसको अच्छे से दबाते हुए पकड़ना है और इसको अच्छे से अमेटते जाना है। और अब हमें इसके किनारों पर अच्छे से पानी को लगा देना है। पानी हमें अच्छे से लगाना है जिससे ये खुले ना, खुलने से इनका design ख़राब हो सकता है। और बस बहुत ही अच्छे से इस तरह से हम इनको दबाते हुए चिपका देंगे। और ये देखिए एक बहुत ही प्यारा सा ring shakkar para बनकर तैयार है। इसी तरह से हमें सारे शक्कर पारों को बनाकर तैयार कर लेना है। तो चलिए ये तो बनकर तैयार है। अब हम इनको फ्राई करने की तैयारी करते हैं। तेल को गर्म कर लिया है, उसके बाद हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे, क्योंकि हम इनको लो फ्लेम पर ही पकाएंगे। और एक बार में जितने अच्छे से आ जाएं उतने ही हमें डालने हैं, बहुत ज़्यादा हमें एक बार में भरना नहीं है। और लगभग एक मिनट तक हम इनको ऐसे ही पड़े रहने देंगे जब तक कि ये अपने आप ऊपर ना आने लगें। और जब ये ऊपर आ जाएंगे ना इस तरह से, तो अब हम इनको पलट देते हैं।
लो फ्लेम पर ही हम इनको लगभग 10 से 11 मिनट तक अच्छे से उलटते पलटते हुए सेक लेंगे, जिससे ये अंदर तक अच्छे से क्रिस्पी हो जाएं। ये बात हमें ध्यान देनी है कि इनको लो फ्लेम पर ही पकाएं और इस तरह से थोड़ी-थोड़ी देर बाद इनको पलटते जाएं। देखिए कितना बढ़िया और प्यारा सा कलर आ चुका है। तो अब हम इन सारे शक्करपारों को निकाल लेते हैं, क्योंकि बाहर आने के बाद इनका और भी कलर चेंज हो जाएगा। और जो हमने चाशनी बनाकर रखी है उसमें डाल देते हैं। एक मिनट तक इनके ऊपर चाशनी की अच्छे से कोटिंग कर देंगे, जिससे इनके लच्छों में अच्छे से चाशनी भर जाए। बहुत देर तक हम इनको चाशनी में नहीं पड़े रहने देंगे, क्योंकि ये सॉफ्ट हो जाएंगे और खाने में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे। बस एक मिनट तक ही हमें इनके ऊपर चाशनी की कोटिंग करनी है। और कितने बढ़िया ring shakkar pare बनकर तैयार हैं बिना किसी झंझट के। ये सभी लोगों को बहुत पसंद आएंगे और त्योहारों का मज़ा दुगना कर देंगे। और अगर आपको भी इन शक्करपारों की recipe पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा।
हेलो एवरीवन, त्योहारों पर सभी लोग अपने घरों में कुछ न कुछ मीठा और नमकीन बनाते ही हैं। तो इस बार मैं इन flower mathri की recipe लेकर आई हूँ, जो देखने में बहुत ही सुंदर हैं और उन्हें बनाना उतना ही आसान है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इन क्रिस्पी मठरी को।
इसके लिए ये मैंने एक कटोरी मैदा ले ली है। आप चाहें तो गेहूं के आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें एक चम्मच अजवाइन डालेंगे और अजवाइन को हाथों से अच्छे से क्रश करके डालेंगे, जिससे जो मठरी बनेगी उसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। आप भी अजवाइन को क्रश करके ही डालिएगा। और ये अब हम स्वाद अनुसार इसमें नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। और अब हम इसमें डाल देंगे रिफाइंड ऑयल। तो ये मैंने 50 ग्राम रिफाइंड ऑयल लिया था और ये मैदा लगभग 200 ग्राम है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप चाहें रिफाइंड ऑयल की जगह घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिससे मोयन बहुत ही अच्छा लगता है। मैदा में मोयन अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो अब इस तरह से मुट्ठी बनाकर देखिए कितने अच्छे से आटे की मुट्ठी बन रही है। तो बहुत ही अच्छे से मोयन लग चुका है। अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक आटा लगाकर तैयार करेंगे। आटा हमें मीडियम लगाना है, जो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं होना चाहिए।
और ये देखिए, मैंने आटा लगाकर तैयार कर लिया है, जो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट और बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं है। बस इसी तरह का आटा हमें लगाकर तैयार कर लेना है।
अब हम इसको 10 मिनट ढककर रेस्ट करने के लिए रख देते हैं।
10 मिनट में आटा अच्छे से सेट हो चुका है। तो अब हम इसको थोड़ा सा मसल लेते हैं, जिससे ये और भी चिकना हो जाएगा। आटा अच्छे से चिकना हो चुका है। अब हम एक बड़ी सी इसमें से लोई ले लेते हैं और एक बड़ी सी पूड़ी बनाकर तैयार करेंगे। जैसे नॉर्मल घरों में हम रोटियाँ बनाते हैं, उसी तरह से हमें इसको पतला करके बेल लेना है। और ये देखिए, मैंने एक बड़ी सी पूड़ी बनाकर तैयार कर ली है और ये थोड़ी सी रोटी से मोटी ही है। इसी तरह से हमें बेल कर तैयार कर लेना है। अब किसी ढक्कन या किसी नुकीली चीज से इस तरह से आप इसके छोटे-छोटे गोले काट कर तैयार कर लें। इसकी हमें छोटी-छोटी ही पूड़ियाँ बनानी है, इसीलिए किसी छोटी चीज से ही काटिएगा, जिससे ये देखने में भी अच्छी लगेंगी। ये देखिए, मैंने सारे गोले काट लिए हैं और जो एक्स्ट्रा आटा है वो हम निकाल देते हैं। हम इन सारी पूड़ियों को अलग निकाल कर रख देते हैं। अब हम चाकू से उल्टी तरफ से इस तरह से निशान लगा लेंगे, प्लस का निशान लगाएंगे और इस तरह से इसको क्रॉस करते हुए निशान लगा लेंगे। अब बीच की जगह को थोड़ा सा छोड़ते हुए हम इस तरह से इसमें कट देंगे। अब हम इस तरह से थोड़े से निशान लगा लेंगे, तो एक में हम तीन-तीन निशान लगाएंगे, जिससे ये देखने में अच्छी लगेगी। अब हम इसको थोड़ा सा इस तरह से पत्तियों को नुकीला करते जाएंगे। ये मैंने एक काली मिर्च ले ली है, जिसको पानी में भिगो दिया था। इसके ऊपर बीच में हम चिपका देंगे। देखिए कितनी बढ़िया मठरी बनकर तैयार है। आप काली मिर्च की जगह काले तिल भी लगा सकते हैं, तब भी ये बहुत ही सुंदर लगेगी। और ये देखिए, मैंने सारी flower mathri design बनाकर तैयार कर ली हैं। तो एक तरफ मैंने पहले से ही तेल गर्म करने के लिए रख दिया था। अब तेल अच्छे से गर्म हो चुका है, तो जो हमने मठरी बनाकर रखी है वो इसमें अब हम डालते जाएंगे।
गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे, जिससे ये अच्छे से सिक जाएं और ऊपर से जले ना। ये जब अपने आप ऊपर आ जाएंगी तब हम इनको उलट पलट देंगे। इस तरह की flower mathri आप त्योहारों पर ज़रूर बनाइएगा। अब ये देखिए कितने अच्छे से खिलकर ऊपर आ रही हैं। तो हम इनको इस तरह से थोड़ा सा चला देते हैं, जिससे ये हर तरफ से अच्छे से फ्राई हो जाएंगी और एक दूसरे में चिपकेंगी नहीं। एक से दो मिनट बाद एक तरफ सिकने के बाद हम इनको थोड़ा सा पलट देते हैं, जिससे ये अच्छे से दोनों तरफ से क्रिस्पी हो जाएं। इनको इसी तरह से पलटते हुए लो मीडियम फ्लेम पर हमको फ्राई करना है और लगभग 10 मिनट तक हम इनको फ्राई करेंगे, जिससे ये अंदर तक क्रिस्पी हो जाएं। इससे ज़्यादा नहीं करेंगे, क्योंकि जब हम इनको बाहर निकालेंगे तो इनका थोड़ा सा कलर और चेंज हो जाएगा। 10 मिनट हो चुके हैं मैं इनको फ्राई करते हुए और देखिए इनके ऊपर कितना अच्छा कलर आ चुका है। तो अब हम इनको निकाल लेते हैं और ये देखिए कितना बढ़िया शेप और कितना बढ़िया कलर है। तो एक बार आप इसको त्योहार पर ज़रूर ट्राई करिएगा।
तो दोस्तों, कैसी लगी आपको इन यूनिक flower mathri की recipe? कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हेलो एवरीवन, ना आलू ना सूजी और ना ही दाल, आज हम केवल थोड़े से आलू चिप्स से ये स्वादिष्ट समोसे बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए फिर आलू चिप्स के ये स्वादिष्ट समोसे बनाना शुरू करते हैं।
तो आज हम समोसे चिप्स से बनाएंगे। इसके लिए ये मैंने चिप्स ले लिए हैं। ये आलू के चिप्स हैं जो नॉर्मल हम घरों में बनाते हैं। तो चलिए अब हम बनाना शुरू करते हैं। इसको सबसे पहले हम भूनेंगे।
तो इसके लिए मैंने पहले से ही एक कढ़ाई में तेल गर्म करने के लिए रख दिया था। गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और आधे आधे चिप्स करके हम तेल में भून लेंगे। अब इनका थोड़ा सा कलर वाइट ही होना चाहिए। तो ये अच्छे से भुन चुके हैं। बस अब हम इनको निकाल लेते हैं और इसी तरह से जो बचे हुए चिप्स हैं उनको भी हम भून लेंगे। तो अब हम इनको निकाल लेते हैं और ठंडा हो जाने के बाद हम इनका इस्तेमाल करेंगे। तब तक हम एक आटा लगाकर तैयार करेंगे,
जिसके लिए ये मैंने एक कटोरी मैदा ले ली है।
नाप से देखें तो ये लगभग 200 ग्राम है और ये मैंने आधा चम्मच अजवाइन ले ली है। अजवाइन को अच्छे से हाथों से क्रश करके डालेंगे, जिससे इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आ जाएगी। और अब हम इसमें स्वादानुसार नमक डाल देते हैं। इसके बीच में थोड़ी सी जगह बना देते हैं। ये मैंने 50 ग्राम रिफाइंड ऑयल ले लिया है, इसको डाल देते हैं। ये लगभग 200 ग्राम मैदा होगी, जिसके लिए 50 ग्राम रिफाइंड ऑयल पर्याप्त है। आप चाहें तो इसमें घी का भी मोयन लगा सकते हैं, जिससे जो ये समोसे बनेंगे और भी टेस्टी और खस्ता बनेंगे। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मोयन को हमने बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसकी इस तरह से मुट्ठी बनाकर देखिए, इस आटे की कितने अच्छे से मुट्ठी बन रही है, तो इसका मतलब मोयन बहुत ही अच्छे से लग चुका है। अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक आटा लगाकर तैयार करेंगे। आटा हमें सख्त लगाना है, जिस तरह से हम समोसे का लगाते हैं, और हमें ठंडे पानी का ही इस्तेमाल करना है। और ये देखिए, आटा लगाकर मैंने तैयार कर लिया है, जो थोड़ा सख्त ही है। अब हम इसको 10 मिनट तक ढककर रेस्ट करने के लिए रख देते हैं, जिससे ये अच्छे से सेट हो जाएगा। तब तक चिप्स भी ठंडे हो चुके हैं, तो एक मिक्सी के जार में हम इनको डाल लेते हैं। और देखिए, इस तरह से हमें इसका एक बारीक सा पाउडर बनाकर तैयार कर लेना है, बिल्कुल इस तरह से। अब इस चिप्स के पाउडर को हम एक बाउल में ट्रांसफर कर लेते हैं और अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो ये आधा चम्मच जीरा लिया है, जिसको मैंने भून पीस लिया था। आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। आधा चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। आधा चम्मच हमने चाट मसाला लिया है, आप चाट मसाला की जगह आमचूर पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब हम थोड़ा सा नमक डाल देते हैं, नमक हिसाब से ही डालिएगा क्योंकि चाट मसाला में भी नमक होता है। एक चौथाई चम्मच सौंफ पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा गरम मसाला है, और ये मैंने दो चम्मच नींबू का रस लिया है, इसको भी डाल देते हैं। और अब हम सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें डाल देते हैं एक चम्मच पिसी हुई शक्कर, जिससे समोसे में खट्टा मीठा स्वाद आएगा और वो बहुत ही टेस्टी लगेंगे। तो चलिए, अब आटा भी तब तक सेट हो चुका होगा।
आटा सेट हो चुका है। अब हम इसको थोड़ा सा मसल लेते हैं, जिससे ये और भी अच्छे से चिकना हो जाएगा। आटे को मैंने मसल कर चिकना कर लिया है, तो चलिए समोसे बना लेते हैं।
अब हम इसमें से एक लोई ले लेते हैं। जैसी हम नॉर्मल घरों में रोटियां बनाते हैं ना, उतनी ही बड़ी हमें इसकी लोई ले लेनी है। मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा आटा लगा लिया है, जिससे ये आसानी से बेल सके। और जो हम घरों में रोटियां बनाते हैं उससे हमें थोड़ी सी मोटी रोटी बनाकर तैयार कर लेनी है। बिल्कुल इस तरह से इतनी ही मोटी हम इसको रखेंगे। अब हम इसको बीच से दो हिस्सों में काट लेंगे। अब हम एक हिस्से के किनारे पर अच्छे से पानी लगाएंगे। पानी हमें अच्छे से लगाना है जिससे ये आराम से चिपक जाए और जब हम समोसों को फ्राई करें तो वो फटे ना। और इसको हमें अच्छे से लॉक कर देना है। अब जो हमने फिलिंग बनाकर रखी है हम इसके अंदर भर देंगे। लगभग एक से डेढ़ चम्मच हम इसमें अच्छे से भरेंगे, जिससे समोसे खाने में बहुत ही टेस्टी लगे। उंगली से इस तरह से फिलिंग को दबा देंगे और इसके ऊपर वाले किनारों पर भी हमें अच्छे से पानी लगा देना है, जिससे हम इसको चिपकाएं तो ये बड़े ही आराम से चिपक जाए। पानी हमें अच्छे से लगाना है और इस तरह से हम इसको दबाते हुए लॉक कर देंगे और इसको इस तरह से थोड़ा सा मोड़ देंगे, जिससे ये देखने में भी बहुत ही अच्छे लगें। देखिए कितना बढ़िया छोटू सा समोसा बनकर तैयार है। इसी तरह से मैंने सारे समोसे बनाकर तैयार कर लिए हैं। तो चलो इनको हम फ्राई कर लेते हैं, जिसके लिए मैंने गैस पर तेल गर्म करने के लिए रख दिया था। अब तेल अच्छे से गर्म हो चुका है, तो अब एक एक करके हम इसमें समोसे डाल देंगे। गैस की फ्लेम को हमें लो कर देना है, क्योंकि हम इन समोसों को लो फ्लेम पर ही सेकेंगे। समोसे हमेशा लो फ्लेम पर ही सेकिएगा, जिससे ये बहुत ही क्रिस्पी और खस्ता बनकर तैयार होंगे। अभी हम इनको बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे। एक मिनट तक इसी तरह से हम इनको पड़े रहने देंगे। और देखिए एक मिनट हो चुका है और एक मिनट में ही ये ऊपर आने लगे हैं। तो अब हम इनको थोड़ा सा चला देते हैं, जिससे ये थोड़ा सा उलटते पुलटते हुए थोड़ा सा और भी सिक जाएंगे। और लगभग 10 मिनट तक हम इनको लो फ्लेम पर क्रिस्पी होने तक सेकेंगे, जिससे ये बहुत ही अच्छे और अंदर तक सिक जाएं। ये समोसे बहुत ही टेस्टी लगते हैं और इनका टेस्ट बहुत ही अच्छा और खट्टा मीठा आता है। तो एक बार आप इनको ज़रूर ट्राई करिएगा, क्योंकि ये समोसों को ट्राई करना तो बनता ही है। अब ये समोसे सिक चुके हैं, तो चलिए हम इनको निकाल लेते हैं। और ये देखिए देखने में कितने अच्छे लग रहे हैं छोटू समोसे।
तो आपको इन आलू chips ke samose की recipe कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मैं जो भी नई recipe डालूं वो सबसे पहले आप तक पहुंचे।